Welcome back guys, कैसे हैं आप लोग? और आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को गेम स्टिक और गेम बॉक्स के जो साथ में गेम पैड मिलते हैं उसमें आने वाला सबसे बड़ा इशू सॉल्व करके बताने वाला हूं दोस्तों। और वो इशू जो है वो सबसे पहले आपको दिखा देता हूं दोस्तों। वो इशू है ये लाइट्स ब्लिंक करती रहती हैं, ठीक है। तो ये लाइट ब्लिंक क्यों करती हैं और इसके इसको ठीक कैसे कर सकते हैं और ये जो परेशानी है ये आती क्यों है, ठीक है, ये सब कुछ इस वीडियो में कवर होगा। सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि देखो ये जो गेम पैड है दोस्तों, ये फिलहाल गेम स्टिक वाया व गेम स्टिक के साथ में भी आता है, जी डी ट्वेंटी के साथ में भी आता है और Gamebox G11 और G11 Pro और सभी तरह के गेम बॉक्सेस में इसी तरीके के controller आते हैं। लेकिन इसमें दो तीन डिफरेंस हैं, जो इसके रिसीवर्स होते हैं वो अलग होते हैं। तो इस तरीके के रिसीवर्स आपको देखने को मिलते हैं और ये रिसीवर जो है हर तरीके के अलग कोड के साथ में आते हैं। जैसे कि आप ये देख सकते हैं इस वाले रिसीवर पे कोई भी कोड आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ये जो है पंडोरा मिनी गेम स्टिक में आ रहा है, उसमें अभी कोई कोड नहीं चल रहा। पहले एस टू आता था, अभी ये रिसीवर देख सकते हैं इस पर एस टू मेंशन है। तो ये Gamebox G11, G11 Pro, game stick G D twenty और वाया वा गेम स्टिक सभी में यही आता है। तो दोस्तों ये इस तरीके के रिसीवर हैं जो इनको कनेक्ट करते हैं। तो याद रखिएगा आपके गेम स्टिक गेम बॉक्स में कौन सा रिसीवर है वो मायने रखता है। और <clears throat> अब मेन चीज़ कि जब आपने ये receiver game stick game box में लगाया होगा तो ये लाइट जो है ऑटोमेटिकली स्टेबल हो जाती है और ये यहाँ पे रेड या ग्रीन जो भी है, सेकंड नंबर रिमोट ग्रीन होता है, फर्स्ट रेड होता है। तो इस तरीके से कोई भी एक लाइट जो है स्टेबल हो जाएगी। लेकिन अगर अब स्टेबल नहीं हो रही है तो याद रखिएगा ये रिसीवर जो है ना ये भी ख़राब हो सकता है। ये रिसीवर मोस्ट ख़राब हो जाता है। रिसीवर भी सही है फिर भी गेम पैड जो है या तो ब्लिंक नहीं कर रहे हैं या ऑन नहीं हो रहा है, ठीक। तो होता क्या है, यहाँ पे बैटरीज है, ठीक है। तो एक बार बैटरी चेक कीजिए, सबसे पहले बैटरीज चेक कर लीजिए। ये माइनस और प्लस इसमें यहाँ पे भी छपा हुआ होता है और यही समझने वाली चीज़ होती है कि इसमें माइनस और प्लस यहाँ पे लिखा हुआ भी होता है। देखिए प्लस, तो इसमें जो भी आप सेल यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, मेरे हिसाब से तो ड्यूरा सेल यूज़ कीजिए, कोई भी थर्ड पार्टी मत यूज़ कीजिए, ना निप्पो ना एवरेडी ना अदर ब्रांड्स। तो आप अगर यूज़ करेंगे ड्यूरा सेल तो बहुत अच्छी क्वालिटी आ रही है ड्यूरा सेल में। तो यहाँ पे प्लस वाली साइड जो है आप इस तरीके से प्लस इधर है, इसी तरीके से दूसरी साइड भी आप चेक करके लगाएं। अगर कई बार सेल लोग उल्टे लगा देते हैं, कई बार वीक सेल लगाते हैं, घर में पड़े हुए पुराने सेल लगाते हैं, कई बार सील्ड सेल भी ख़राब निकल जाते हैं। तो ये बहुत देखने वाली चीज़ है कि, और कई लोगों का हमारे पास में इशू आया है कि जो सेल हैं, जैसे ये बैटरी है, सॉरी गेम पैड है, ये बार बार डिस्कनेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो वो भी सेल का इशू है, क्योंकि उनमें कार्बन आ जाता है और पुराने सेल्स होने की वजह से। तो मेरी रिकमेंडेशन तो यही रहेगी आप लोगों के लिए कि नए सेल यूज़ करें, ऑलवेज चार्जिंग सेल यूज़ कर रहे हैं तो चार्जिंग सेल के लिए पूरा अच्छा सेल खरीदे, जैसे पैनासोनिक वगैरह के। और अगर आपको अच्छे सेल चाहिए भी हमारी वेबसाइट पे भी उपलब्ध हैं और देख सकते हैं, फिलहाल आप गूगल पे भी सर्च करके ले सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि ये रिसीवर जो हैं ख़राब क्यों होते हैं। सबसे पहली चीज़ क्या है कि ये ज़्यादातर गेम स्टिक्स में देखा गया है, वायावा गेम स्टिक में। तो वायावा गे, गेम स्टिक जो है, यानी कि कोई भी गेम स्टिक मान लीजिए आपकी, जैसे कि सपोज़ ये गेम स्टिक है, तो इसमें ऑन ऑफ का कोई बटन नहीं है। तो जब आप इसको टीवी में लगा देते हैं, ठीक है, और ये रिसीवर यहाँ पे कनेक्टेड रहता है, सही है, तो ये इस तरीके से कनेक्ट रहती है आपके टीवी में। अब होता क्या है कि आप डिश देख रहे हैं या फिर आप यूट्यूब देख रहे हैं, स्मार्ट टीवी आपके पास कोई भी चीज़ है ना, आप अदर चीज़ देख रहे हैं और ये गेम स्टिक कनेक्टेड है और इसमें पावर जो है यहाँ से, यहाँ से लगी रहती है, या किसी भी पोर्ट में इसमें जहाँ दिया हुआ है वहाँ से पावर कनेक्टेड है और ये चालू है बैकग्राउंड में, और आप टीवी देखे पड़े हुए हैं, कुछ और चीज़ चला रहे हैं, गेम नहीं चला रहे हैं, ठीक है। तो बैकग्राउंड में ये जैसे ज़्यादा समय लगा रहता है। मेरे पास में जितनी भी शिकायत आई है कि जिनमें गेम स्टिक ये गेम controller ब्लिंक करने लगे हैं और कनेक्ट नहीं हो रहे हैं, उनमें रिसीवर ख़राब होता है एस टू वाला। और s2 reciever ख़राब होने का सबसे बड़ा कारण गेम स्टिक में ही निकल कर आया है। गेम बॉक्स वगैरह में बहुत ना के बराबर होता है और गेम स्टिक्स में ही आया है, क्योंकि लोग स्टिक को लगा के छोड़ देते हैं और इसको डिस्कनेक्ट नहीं करते हैं। पूरे दिन उनका टीवी चलता रहता है, उनका कहता है कि एक महीने पहले हमने चलाया था, सही चल रहा था, एक महीने के बाद नहीं चल रहा, लेकिन एक महीने तक वो टीवी ज़रूर देख रहे होते हैं और ये बैकग्राउंड में कनेक्टेड होता है। तो दोस्तों ये तो बैकग्राउंड में चल रहा है ना, इसमें पावर आ रही है और वो आपके इस डोंगल में जा रही है। तो याद रखिएगा, एक सबसे बड़ी परेशानी क्या है कि हम गेम बॉक्सेस में बिल्ड क्वालिटी इनकी अच्छी है, ठीक है, गेम बॉक्स में गेम पैड लगभग जेनरिक होने के बाद भी अच्छे हैं, सब कुछ अच्छा है, लेकिन ये रिसीवर जो है बहुत कमज़ोर आने लगा है अभी। सबसे बड़ा नुकसान यही हो रहा है इसी का ही, जो s2 receiver ही कमज़ोर आ रहा है। और इसमें सबसे बड़ा नुकसान यह है कि जो लोग कॉन्टीन्यूस लगा के छोड़ देते हैं उन लोगों का ये ख़राब हो रहा है। अभी तक जितने भी आप, अगर आप वीडियो देख रहे हैं और आपको इशू फेस करने को मिला है तो आपके भी सेट में यही परेशानी हुई होगी। ज़्यादातर लोग गेम बॉक्स में एंड्रॉयड जैसे आता है, GameBox G11 में भी, प्रो में भी, G5 में भी, तो उसमें भी क्या करते हैं, ये डोंगल लगा छोड़ देते हैं और वो टीवी चलाए रखते हैं, यूट्यूब देखते रहते हैं। तो उसमें यही इशू आ रहा है कि ये रिसीवर लगे लगे एक दिन पे ख़राब हो जा रहा है। तो दोस्तों मेरी आपसे रिकमेंडेशन है, आपको सलाह मैं यही देना चाहूँगा, मैं आपको यही एडवाइस करना चाहूँगा कि ये रिसीवर निकाल दीजिए, ठीक है। अगर आपके पास गेम स्टिक है, पूरी गेम स्टिक रिमूव कर दीजिए।
अगर आपके पास में गेम बॉक्स है और उसका पीछे से बटन बंद कर दीजिए। अगर आप उसमें यूट्यूब चलाते हैं, एंड्रॉयड चलाते हैं, कुछ भी करते हैं, तो आप ये रिसीवर निकाल दीजिए, ठीक है। ये रिसीवर निकालने के बाद में आपका ये इशू सॉल्व हो जाएगा। सो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर ये इशू सॉल्व हो जाए आपका तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। अगर आपको ये बात भी समझ आ जाती है तो भी लाइक कर देना, शेयर करना उन लोगों में जिनको भी आपने गेम बॉक्स या तो गिफ्ट दिए हैं या लोगों को पता है उनके पास गेम बॉक्स हैं, तो ठीक है, ये उनको शेयर कर देना अपने दोस्तों में, लगता है आपको, ठीक है। तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना चैनल को, इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूँ और भी कई सारे टॉपिक्स पे आने वाली है वीडियोस। सो बहुत टाइम बाद आई है वीडियो, I know, but आ जाएगी और भी। सो वेट करना। मेरा दूसरा चैनल भी है Games Planet 13 और मेरा मेन चैनल सिंह टेक, तो सबको सब्सक्राइब कर लो और मैं मिलूंगा नई वीडियो के साथ में। Thank you so much guys, bye.